हलो, नमस्कार, आज हम देखेंगे की वंटोन सूप कैसे बनाएं इसके लिए मैंने ये प्याज, लहसन, हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता लिया है जो की बारिक-बारी काट लिया है अब थोड़ा सा ओईल लेते हैं और ओईल को अच्छे से गरम होने देते हैं जैसे ही ओईल हमारा गरम होगा, जब तक हम चिकन की तैयारी कर लेते हैं ये देखिए चिकन है ये थोड़ा सा दो ग्लास पानी डाल के ये मैंने बॉइल कर लिया है दो ग्लास पानी में एक पआज काकर डाला करको आ Lubd Τर्फ इसमें एक पत्ता डाला कर जरहे जर्द सके बुदूर्य कि देए, जब तक इसको रखने स्पीपति स्याविशत है जर्द रकर ये डाला है टेवर और तरन रसित दानी में जर्द देए पत्ता तेज पत्ता और यह लेशन डालेंगे एक मुठी भर के यह बारिक लेशन है कटा हुआ कि इसको सॉटे कर लीजिए गरम अभी हमारा फ्लेम हाई है कि यह मस्टर्ड ओई है आप कोई भी ओई ले सकते हैं कि अच्छे से इसको सॉटे कीजिए आप आप इसमें हम यह कडी-पत्ता डालेंगे जो कि हैंणा चॉप किया हुआ है जुलेन बना दिनकानाली को फ्राइद कंदेरी बल्स केटार नव्य टालिए अब एक प्यास टालते हैं या बारिक कर लिए और उसको भी साटे कर ले्दे जब तक इसको भी हम फ्राइद कर लेते है यह देखिए ज़्यादा Egypt को ब्राउंन में करना एं लेहिन अब या फ्लेम हाइ यह शचिकन ग्राइन और इसको अच्छ से हाइफ्लेम पे गरम किदए अच्छ से एसके चंक से जाएंगे कि आप अधिवन पे अच्छ से बना लेजिए क कि देखते ही अच्छ से व openness हो गया है हमारा छिकन यह अच्छे से मिला लीजिए इसे मिलाने के बाद अब इसको अच्छे से मिला दीजिए इसमें यह अच्छे से मिल गया है यह देखें यह बहुत टेस्टी बनता है और यह बच्छों को बहुत पसंद आता है यह देखें यह हमारा चिकन और यह मसाला हमारा रेडी हो गया है अब हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी प्याज जोकी बचा के रख लीती मेंने क्योंकि इसकी स्मेल नहीं आती है इसे चिकन की जो स्मेल होती है वो नहीं आएगी फिलेबर आएगा इससे थोड़ी सी हम उपर से इसमें कच्छी प्याज ढाल दी है हमें भूनना नहीं है ज्यादा सुखाना नहीं है बस हाई फिलेम पर इसको हम सौटे कर रहे हैं अब हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट यह देखिए और इसको भी गरम कर लीजिए इसको ऐसी थोड़ा सा गरम हो जाए फिर आम इसमें मिलाएंगे इसको अगर डायेक्ट मिला देते हैं तो इसमें जिंजर गार्लिक की स्मेहल आ जाती है फ्लेवर नहीं आता है अब थोड़ी सी रेड चिली डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे थोड़ा सा पिंच हल्दी डाली है यह अच्छे से मिला लीजी और यह हमारा रीडी हो गया है देखिए अच्छे से स्टीम आ गई है अब इसमें थोड़ा ही नमक डालेंगे हम ज्यादा नमक नहीं डालेंगे थोड़ा डालेंगे यह देखिए यह मसाल अच्छे से मिल गया है अब इसमें थोड़ी से हम आदी स्पून काली मिर्ची डालेंगे काली मिरची से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है वन्टॉन सूप में काली मिरची से ही आता ओर इसमें मसाले है जब शुर्ए ग SGAL Muay मसाले डाले है और बहुत थोड़ी से क्योंकि हमें अना फ्लेबर चाहिए ज्यादा मसाला नहीं चाहिए इधर हमारा ये चिकन सूप भी रेडी है ये देखिए जो बचा हुआ था ना बोन बगारा ये सब बॉइल करके इसको थोड़ा सा ये बॉइल हमारा रेडी हो गया है अब हमेना मैदे माड़के मैदे में न ताम पूड़ी बनाते है घर में बस उतना अब इसकी फीलिंग भर देते है ये चिकन की फीलिंग थोड़ा से एक स्पूंस करते हैं और इसको बेक्स कर दीश है जासे हम गुझियaa बनाते है वस बस दे करता ही इसको पैक वैसमारा थिचए ने धान रखना है ज्यादा गिल जब बॉइल होगा तो फिर वो फ्लेवर नहीं आएगा, यह हमारा इस शेप में रेडी है मैं दूसरी भी बना के देख रही हूं, यह देखें गुजिया की शेप में भी रख सकते हैं, लेकिन वांटन सोप का इसमाई शेप ही मैटर करता है यह करें प्रच ऊंदर का Κा अच्छे से पक करें हों, तो यह खुल जायेगा यह खुल जाया तो इसका मसाला सारा भाँ आज जाएगा तो हमने वह नहीं चाहिए तो इसको पाँ प्लिदू करें चाहिए और यह शेप सस्कत कर दीजेए अच्छे से बश्भरन करें यह ना गरम पानी रख दिया था मैंने पहले बोईल हो गया है अब इसमें डाल दीजिए बन बाई बन इप छे डाल दिये हैं मैंने और इसको थोड़ा सा ढखके रख दीजिए ताकि यह ना एक बोईल आ जाए इसमें अच्छे से यह देखे यह ऊपर आ गये हैं हमारे सारे अज़ा आ जा बोईल डाल दिया है मैंने जाधा नहीं डाला है एकी स्पून डालना है इसको उपर नीचे करके अच्छे से पका लीजिए ताकि यह अच्छे से पक जाए कच्छा ना रहे है अब हैना दूतिन पत्ते लेंगे कैबेज के जो की हमें काटके नहीं डालना है तोड़के डालना है यानि की फाड़के डालना है यह देखे और दो मश्रूम लेंगे हम इसमें मश्रूम भी ले सकते हैं और ब्रोकली ले सकते हैं यह मश्रूम ले लिया है और इसमें डाल दीजिए उबलते हुए पानी में इसको मिलाना नहीं है अब इसके उपर काली मिर्ची का पाउडर रख दीजिए तो इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और जो हमने चिकन का सूप बोईल करके रखाता ना इसमें वो भी डाल दीजिए, जो नीचे का राजाता है न वो नहीं डालना है, बाकी उपर उपर से उठाके इसमें डाल दीजिए, इससे इसका फ्लेवर है न अच्छा और बढ़ जाएगा, और एक अच्छे से बोईल कर लीजिए, औ येलो वाली भी डाल सकते हैं, और ब्रोकली, इसमें ब्रोकली डाल कर भी खाया है, और एक में ये बैल पिपर, ग्रीन वाली कैपसिकम, और हम ये कौन स्टार्च लेंगे, एकी स्पून, और इसको चान के डालना है ताकि इसमें लंचना रहे, ये देखे, ज्यादा नहीं पर बस थोड़ा सा ढाला है फ्लेवर के लिए, और इसको अच्छी से मिला दीजीए, ये हमारी खुली नहीं है इदेखे, थोड़ा सा इसका निकला है थोड़ा सा तो इसका कलर ऐसा हो गया इसको बैल होने दीजीए, लास्ट में हम ब्रोकली डालेंगे, जब हम सर्व करें तो जिंजर, ब्रोकली, कैपसिकम और लेमन जो भी आप फ्लेवर खाना चाहें वन्टोन सूप हमारे रेडी है यह बहुत ही टेस्टी है थैंक यू, थैंक यू